सर क्या प्रोविजन है यहाँ पे जो मैं आपको समझाना चाहता हूं? देखिए हमने लास्ट क्लास में सेक्शन 60 कर लिया था। सेक्शन 60 में क्या था, इनकम ट्रांसफर नहीं करना आपको। अगर इनकम ट्रांसफर करते हो और एसेट्स आपके पास है तो वो इनकम आपकी ही मानी जाएगी, ट्रांसफर करने का कोई फायदा है नहीं। रिवोकेबल में एसेट्स ट्रांसफर करोगे तो कंडीशन मत लगाना। इसके बाद आगे देखा जाए, यहां पे कमीशन स्पाउस का सब्सटैंशियल इंटरेस्ट कर लिया था। अब बात करते हैं हम income from asset transfer to spouse. अब देखिए ध्यान दीजिए, मान लेते हैं मिस्टर राम और ये मिसेस राम। राम ने क्या करा, यहां पे इसको पचास हजार रुपए दिए। ध्यान दीजिएगा, राम ने इसको पचास हजार रुपए दिए और मिसेस राम के पास पहले से कुछ सेविंग यानी पहले से कुछ पैसे रख रखे थे, बाकी के पचास हजार रुपए मिसेस राम के पास भी थे, मिलाए टोटल मिसेस राम के पास हो गए एक लाख रुपए। जब मिसेस राम के पास टोटल एक लाख हो गया तो मिसेस राम ने सोचा कि एक काम करता हूं कि मैं बिजनेस स्टार्ट कर लेती हूं। इसने अपना बुटीक का काम स्टार्ट किया जो कि एक लाख में सफिशिएंट था, स्टार्ट कर लिया। अब जैसे ही इसने बुटीक का काम स्टार्ट किया, फर्स्ट ईयर का इसका प्रॉफिट, फर्स्ट ईयर का प्रॉफिट इसका आता है मान लेते हैं बीस हजार रुपए का। तो सर बीस हजार रुपए का जो प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट हालांकि सारा एफर्ट लगा के मिसेस राम ने कमाया है, लेकिन इसके अंदर एसेट्स का कंट्रीब्यूशन भी रहा है। किसका एसेट्स का कंट्रीब्यूशन था सर? अगर मैं एसेट्स के कंट्रीब्यूशन की बात करता हूं, अगर मैं एसेट्स की कंट्रीब्यूशन की बात करता हूं तो बीस हजार रुपए के एसेट्स में फिफ्टी परसेंट एसेट्स कंट्रीब्यूट किया उसके हस्बैंड ने। तो यहां पे जो बीस हजार की इनकम है उसको दो हिस्से में बांट दिया जाएगा सर। एक इनकम माना जाएगा उसके हस्बैंड का जो कि होगा दस हजार, और एक इनकम उसकी मानी जाएगी दस हजार, और ये दस हजार इनकम इसके अंदर जाके क्लब कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि अगर किसी हस्बैंड ने ट्रांसफर किया हो तो उसी के ऊपर प्रोविजन है। देखते हैं क्या कहता है, बड़े सिंपल सा है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोलूँगा, बहुत रेयर पूछा जाता है ये। तो क्या कहता है, income of assets transfer to spouse, if an assets, अगर assets other than house property, house property के अलावा is transfer by husband to his wife, अपने वाइफ को करता है by way of her husband without adequate consideration, any income, कोई भी income from such asset deemed to be income of the transferor, तो वो इनकम किसकी मान ली जाएगी, कोई भी इनकम अराइज होती है तो ट्रांसफरर की, ऑब्वियस सी बात है। दिस रूल, और ये rule however does not apply the following case, ये रूल नहीं लगता where the transfer is full consideration, अगर उससे पूरे पैसे लिए थे, जो भी एसेट ट्रांसफर किया, मान लेते हैं ज्वेलरी दिया या कुछ भी दिया, तब नहीं लगेगा। Where the transfer connection with the agreement leave apart, divorce का केस हो तब नहीं लगेगा। Where the asset transfer before marriage, marriage से पहले अगर दे दिया हो तब भी नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ रिस्क है। वेयर द डेट एक्चुअल, कहता है where the date of accrual income transfer not spouse transferor, मतलब जहाँ पे डेट ऑफ एक्रूअल इनकम जब हुआ, transfer is not the spouse, मतलब कहने का मतलब उसकी वाइफ नहीं है, बाद में उसको इनकम मिला तो उस दिन दे दिया गया। व्हेन प्रॉपर्टी, तो सारी कहानी वही है कि अगर हम किसी को एसेट ट्रांसफर कर देते हैं और बिना एडुकेट कंसिडरेशन के, तो वो इनकम आपकी ही मान ली जाएगी। एक ये पॉइंट रह गया था सर, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी हमने रीड कर लिया। टेन ईयर के अंदर आपके क्वेश्चंस गिवन है और आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं और बुक के अंदर भी था तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। अब अगले पॉइंट पे चलते हैं। सर clubbing of income में थ्योरी है? हाँ जी बिल्कुल थ्योरी है और कुछ भी नहीं है इसमें। अभी किसी का भी डाउट नहीं लूँगा। एक्रूअल का मतलब होता है du, मैं इसको बेटा सर एक्रूअल का मतलब होता है du. लास्ट में सभी को मैं पॉइंट दूँगा कि भैया आप डाउट पूछे, जिस तरीके से हर क्लास में रहता हूँ मैं। यहाँ पढ़ लेते हैं एक छोटा सा पॉइंट, छोटा सा provision. Income from asset transfer to daughter in law, अपने सन्स वाइफ को दिया। इफ एन इंडिविजुअल, कोई भी transfer assets without adequate consideration his daughter in law सन्स वाइफ को। Any income arise from such assets will be include the total income of transfer. Ultimately ये जो चैप्टर है, यहाँ पे जो प्रोविजन है बनाने का एक ही पर्पस था कि सर कभी भी, कभी भी ऐसा हो कि कोई इनकम कमा रहा है और इनकम किसी और के नाम कर दे तो हम वापस उठा के उसी के इनकम में जोड़ देंगे, अगर देखा जाए टैक्स चोरी के लिए किया गया है तो। और इस केस के अंदर कई जेन्युइन भी जोड़ा जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो बोल दे कि हमारा पर्पस ही नहीं है तो उसको भी जोड़ा जाएगा। तो देखा जाए तो पहले वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट सेम था। सबसे मेजर पॉइंट ये आया था एक, कहता है transfer of assets to other, other person associated by with wife. एक बार देख लेते हैं क्या प्रोविजन था। हुआ ये, मिस्टर एक्स और मिसेस एक्स, मिस्टर वाई और मिसेस वाई, यानी ये चार पर्सन है। अब कहा गया कि भैया आप वाइफ को प्रॉपर्टी दे देते हो इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में, तब ये इनकम जो भी है वो आपकी मानी जाएगी। लॉ ये कहता है। कहने के पीछे पर्पस भी है भैया प्रॉपर्टी तो घर में रह गई, आपका यहाँ पे रिस्क नहीं है, कहाँ जाएगा बाहर। लेकिन एक जगह पे बोला गया अगर आपने अपने मंगेतर को प्रॉपर्टी दे दिया तो भैया उसी को देना है टैक्स, क्योंकि आपका रिस्क है वहाँ पे, वो लेके चली गई या चला गया तो आपका तो गया वो प्रॉपर्टी। यानी अब यहाँ पे लोगों ने क्या करा, चालाकी करा, मिस्टर एक्स और मिसेस एक्स दोनों मान लेते हैं, मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई दोनों फ्रेंड है, ये, ये दोनों फ्रेंड है। सर जब ये दोनों फ्रेंड है, इसने क्या करा, इसकी वाइफ को गिफ्ट दिया, एक प्रॉपर्टी इसकी वाइफ को दे दिया। अब तो सर ये आपस में जो मिस्टर एक्स है और मिसेस वाई है, ये तो आपस में रिलेटिव भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसने इसको प्रॉपर्टी गिफ्ट दे दिया। तो लॉ के नजरिए में क्या माना गया सर, रिस्क है यहाँ पे, तो ये प्रॉपर्टी की इनकम इसके ऊपर टैक्सेबल हो जाना चाहिए। फिर मिस्टर वाई ने भी बोला मैं भी गिफ्ट दूँगा, इसने इसको दिया। क्या गिफ्ट दिया, इसका अलग प्रॉपर्टी होगा, इसका अलग प्रॉपर्टी होगा, जो भी दिया। अब देखो हालाँकि इनकम जो है वो सेपरेटली जब भी जनरेट होता था इसने इसको दे दिया लाके, इसने इसको दे दिया। अब इस तरीके से देखा जाए इस प्रॉपर्टी की इनकम पे टैक्स ये देगी, नॉर्मल रूल। और इस प्रॉपर्टी जो इसको मिला है वो ये देगा, तो ये दोनों बच गए एक छोटी सी प्लानिंग के। इसको बोला जाता है क्रॉस प्लानिंग। तो लॉ ने जब ऐसा देखा कि भैया तू उसकी वाइफ को क्यों गिफ्ट दे रहा है और वो तेरी वाइफ को क्यों गिफ्ट दे रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में एक ऐसा ट्रायंगल बन गया कि सिचुएशन में सिर्फ टैक्स चोरी है और बहुत लोग लीगली करने भी लग गए। यहाँ तक कि तो बहुत लोग ऐसे भी करते हैं, क्योंकि शादी की बात करूँ तो शादी का मतलब होता है आपका कि आपने शादी कर लिया, कार्ड छपवा लिया, शादी हो गया, लेकिन income tax इसको शादी नहीं मानते। जब तक आपको कोर्ट के अंदर सर्टिफिकेट नहीं कर लेते तब तक आपका लीगली नहीं माना जाता। तो बहुत लोग क्या करते हैं, प्रॉपर्टी से कैसे बचा जाए, अपनी वाइफ को डिवोर्स दे देते हैं और आधी प्रॉपर्टी उसके नाम कर देते हैं और वो लीगली करवा लेते हैं। तो सर रह रहे हैं साथ में हैं, सिर्फ प्रॉपर्टी टैक्स प्लानिंग है ये। तो वाइफ को डाइवोर्स दे दिया, कोई दिक्कत नहीं है, रह साथ में रहे, ओनली पेपर के टर्म्स में हस्बैंड वाइफ अलग अलग हैं और रियलिटी में दोनों साथ रह रहे हैं। तो इस प्लानिंग, ये भी एक टैक्स प्लानिंग का हिस्सा है सर। इस प्लानिंग के हिसाब से वो अपना इनकम काफी सारा बचा सकते हैं, क्योंकि अगर डाइवोर्स है तो विदाउट एडुकेट कंसिडरेशन उसको प्रॉपर्टी दिया जाएगा तो वो उसी की प्रॉपर्टी मानी जाएगी और उसी पे देंगे। तो ये भी प्रोविजन है। तो जैसे जैसे प्रोविजन आता जाता है, इस पे अभी तक कोई लॉ नहीं बना, लेकिन आने वाले टाइम में बन जाएगा कि साथ में रहने नहीं दिया जाएगा भैया, अगर डाइवोर्स है तो साथ में रहने नहीं दिया जाएगा, कुछ ऐसा लॉ बन सकता है। यहाँ बोला गया transfer of assets to other person, associated person to the benefited spouse. कहता है if an individual transfer assets without adequate consideration to some other person, किसी को दे दिया, एसोसिएट पर्सन या उससे जुड़ा हुआ था, फॉर द इमीडिएट आपका डेफर्ड बेनिफिट हिज और हर स्पाउस, उसके वाइफ को या उसके हस्बैंड को बेनिफिट मिल रहा था, any income arise from such assets that person associated will be include total income transferor extent of the benefit spouse. मतलब उस स्पाउस को नहीं मिलेगा, ये मिलेगा किसके अंदर, ट्रांसफरर में जोड़ दिया जाएगा। मतलब ये भी जो चालाकी चली कुछ दिनों तक चली है ये, जैसे ही पता चला गवर्नमेंट को कैंसिल कर दिया और ये सेक्शन लेके आ गए। बच्चे कह रहे हैं नो वीडियो, चलिए देख लीजिए, रिफ्रेश कर दिया। चलिए सर, इसके बाद income from business not important, मैं रीडिंग कर देता हूं नॉर्मली। इनकम फ्रॉम बिजनेस में क्या है सर, बिजनेस से जो इनकम होगा, where the asset transfer to the spouse, मैंने बता दिया, daughter in law invest into the business, income arise transfer from business shall include in the income of transferor. जो मैंने एक अभी बताया था, एसेट्स दिया, बुटीक का एग्जांपल लिया था, सेम वैसा ही है ये भी। माइनर चाइल्ड का हम सर ऑलरेडी डन कर चुके हैं।
रेम्यूनरेशन पहले ही हो चुका है। तो ये इस तरीके से clubbing of income खत्म हो जाता है। इसमें सेक्शन पैंसठ है जो कि अगर कोई ट्रांसफर करा जाए लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप फर्म में कोई एसेट ट्रांसफर करता है तो उसके ऊपर एग्जाम में नहीं पूछा जाता। पहले हमने एग्जाम ओरिएंटेड पूरा कंप्लीट कर लिया है ये चैप्टर सर, और ये था हमारा पूरा clubbing of income.